ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ। ਰਿਸ਼ੀ ਦੱਤਾਤਰੇय ਜੀ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ Rajni Sharma ਜੀ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 24 ਗੁਰੂ ਧਾਰੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ 24 ਗੁਰੂ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧਾਰੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਹਰ ਇੱਕ ਚੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਸਿੱਖਦੇ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਉਹ ਜੋ ਪ੍ਰਕਿਰਤੀ ਹੈ, ਅ, ਪੰਜ ਤੱਤਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਸਿੱਖਦੇ ਸੀ। ਅੱਜ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿ ਦੱਤਾਤਰੇय ਰਿਸ਼ੀ ਵਰਗੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਹੈ ਉਹ ਅੱਜ ਅੱਗੇ ਚੱਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਬਹੁਤ, ਅ, ਸੰਕੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਜੋ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹੀ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਦ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਬਹੁਤ ਵਿਸ਼ਾਲ ਹੈ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਿਆ, ਸਿੱਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਆਓ ਮੁੜ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋੜਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ Rajni Sharma ਜੀ ਨਾਲ। ਜੀ ਅਨੂ ਜੀ, welcome to the programme.
Thank you.
So last time जो आपने बात की थी दत्तात्रेय ऋषि जी की, उसमें आपने बड़े अच्छे गुणों की बात की, जो जो देखते थे पांच तत्वों से उन्होंने ज्ञान लिया, उसके बाद आकाश की बात हुई, समुद्र से लिया, चंद्रमा से लिया।
जी जी जी
तो, अ, मकसद तो यही था कि वो एक, एक इंडिकेशन दे रहे थे हमें कि ए इंसान तू जाग जा और हमेशा ही कुछ सीखने को तैयार रहे।
<laughs> जी हाँ जी।
और उसके अंदर जो उन्होंने बातें की बड़ी अच्छी थी, बड़ी सरल बातें हैं और अगर उनको हम ग्रहण कर लें तो बड़ा ईजी हो सकता है हमें अपने जीवन को अच्छे तरीके से व्यतीत करना।
जी। जी।
तो आगे कौन से कौन से गुण जो उन्होंने बातें की वो कहाँ से सीखे और उसे आज हम जब रिलेट करते हैं तो क्या सीख सकते हैं? जी
Harpreet जी, वो जो जिन चीज़ों की ये बात कर रहे हैं, जैसे तत्वों की, चंद्रमा की, सूर्य की, they all are relevant today in today's life as well.
जी।
वो कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि पुरा, पुराने वक्त में थी और अब नहीं, आज नहीं है।
हम्म। राइट, आज नहीं है। जी जी
तो most of the things are as it as is, हमें कहना चाहिए।
जी। हम्म।
इसीलिए हम इसे सनातन कहते हैं, That this is eternal.
right. हम्म।
ये धर्म सनातन है और ये सोच सनातन है।
हम्म। जी।
आत्मा की जो प्रकृति है, आत्मा का जो कहना चाहिए कि आत्मा का जो गुण धर्म है वो सनातन है।
राइट।
तो इसलिए ये चीज़ें आज भी उतनी ही रेलिवेंट हैं।
राइट।
तो दत्तात्रेय जी जिस वक्त राजा यदु को ये सब बातें बता रहे थे, तो एक ये भी बात है Harpreet जी इसमें सीखने की कि कभी-कभी हम लोग इस चीज़ में बहुत महत्व देते हैं कि कोई एक इंसान गुरु जो है हम उनको धारण करें, उनसे सीखें, और ये बड़ी अच्छी बात है।
हम्म। राइट। हम्म।
लेकिन आज उस नाम पे कई बार बहुत डिफरेंट तरह की चीज़ें भी चली हुई हैं समाज में, हम ये देखते हैं।
बिल्कुल जी जी। राइट।
लेकिन दत्तात्रेय जी ने ये कहा कि मनुष्य को ऐसी बुद्धि दी है भगवान ने, ऐसी विवेक शक्ति दी है कि अगर वो अपनी एक कॉन्शियस अवेयरनेस रखे तो वो चाहे तो कहीं से कुछ भी सीख सकता है और सीख के अपने जीवन में उसको अपना सकता है और फिर अपने जीवन को समृद्ध बना सकता है।
हम्म। जी। हम्म। राइट। राइट।
और जो असली बात है वो ये कि जो जिस चीज़ के लिए मनुष्य का शरीर मिला है उस लक्ष्य को वो पूरा कर सकता है।
हम्म। ठीक,
तो अब Harpreet जी, उन्होंने दत्तात्रेय जी ने एक यदु राजा को कहा कि मेरे जो अगला जो मेरा गुरु है वो है कबूतर।
हम्म। अच्छा।
<laughs> जी, तो उन्होंने कहा, अच्छा दत्तात्रेय जी का इस तरह से था कि वो कोई भी चीज़ देखते थे उसको बड़े ध्यान से।
हम्म।
तो अब जैसे ये कबूतर की बात उन्होंने कही तो बहुत दिनों तक उनको बैठ के उन्होंने ऑब्जर्व करते थे, and then so that what knowledge is coming is right, it's very authentic, उनके वो अनुभव से निकली हुई है उस वो जो ज्ञान है, ऐसा नहीं कि उन किसी ने कहा तो उन्होंने सुन लिया।
ऑब्जर्व किया। हम्म। hmm. जी। राइट। जी। कह दिया।
जी। तो दत्तात्रेय जी ने कहा कि एक किसी जंगल में एक कबूतर और कबूतरी का एक जोड़ा रहता था और वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्रेम करते थे।
जी।
तो देखा होगा उन्होंने कि वो इस तरह से उनका, तो उन्होंने कहा कि उनके कुछ समय उपरांत उनके छोटे-छोटे बच्चे हुए।
हम्म।
अब वो बच्चों में उनकी आसक्ति, उनका मोह बहुत बढ़ गया।
हम्म।
सारा दिन उनका बच्चों के लालन पालन में और वो जी और आपस में उनका जो था वो दुनिया को भूले बैठे थे और अपनी जो उनकी छोटी सी गृहस्थी थी वो उसमें इतने उलझे हुए थे कि उनको और जी उसके अलावा भी कुछ दुनिया में और है उसका ख्याल ही नहीं था।
समय बचता था। राइट। हम्म। हम्म। जी।
तो एक दिन वो दोनों कबूतर और कबूतरी बच्चों के लिए दाना लेने गए हुए थे, तो संयोग से वहाँ पर एक बहेलिया आया, जो शिकारी कहना चाहिए या बहेलिया जो पक्षियों को पकड़ के ले जाता है जाल में।
जी। राइट। पकड़ता है। जी।
तो उन्होंने बच्चे वहाँ पर देखे छोटे-छोटे, तो उसने अपना जाल फैला के बच्चों को पकड़ लिया।
हम्म। जी।
तो जब वो वापस आए तो जब कबूतरी ने उसको ये देखा तो उसको तो बहुत वो व्याकुल हो गई और इतनी ज़्यादा कि उसने अपनी सोच समझ सब खो दी और उसने कहा, एक ही बात उसने कही कि मैं अपने बच्चों के बिना नहीं जी सकती, और उसने खुद से भी वो जाके जाल में फंस गई।
हम्म। जी। फंस गए। ओके।
तो जिस वक्त कबूतर ने ये देखा तो उसने कहा कि वो मेरी प्राण प्रिया, ऐसे खूबसूरत बहुत सुंदर शब्द हैं उस शास्त्र में, भाषा बड़ी समृद्ध है वहाँ की।
हम्म। अच्छा जी। जी।
तो उन्होंने कहा कि अगर ये जो है ये भी चली गई और मेरे बच्चे भी चले गए, मेरी गृहस्थी नहीं है, ये तो मेरा घर संसार था, मैं इसके बगैर क्या करूँगा।
हम्म। जी।
तो वो भी उसमें जाके फंस गया और वो जो है वो सारे बहेलिया उनको ले गया and and you know what he he was going to do with them.
अच्छा। जी। right. हम्म।
तो अब इसमें सवाल ये आता है कि ये कबूतर और कबूतरी की जब हम बात सुनते हैं तो वो हंसी भी आ, आती है, हम सोचते भी हैं, उनकी मूर्खता को भी देखते हैं।
जी।
पर अगर हम लोग अपने जीवन पे नज़र डालें तो हम लोगों का भी बहुत जो समय है वो इन आसक्तियों में, इन रिलेशनशिप में बीत जाता है, बिना ये सोचे हुए कि हम लोग जो हैं, चाहे वो हमारे बच्चे हैं, हमारा पति पत्नी है, परिवार है, भाई बहन स्वजन हैं, बेशक हैं, उनके प्रति प्रेम भी अच्छा है, उनकी सहायता करनी भी अच्छी है, लेकिन उनकी आसक्ति में ऐसा कि उसके अलावा जीवन का कोई और ध्येय है, इस शरीर जिस चीज़ के लिए मिला था उसका कोई लक्ष्य है, ये हम भूल जाते हैं।
हम्म। राइट। हम्म। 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 राइट। हम्म।
एक बहुत सुंदर जगह इसी ग्रंथ में एक और बात कही कि जिस तरह से हवा चलती है तो पानी में जो तिनके बहते हैं वो पास-पास आ जाते हैं, बस उतने ही हमारे संबंधी हैं जो काल से कहाँ कहाँ से कौन आत्मा कहाँ से आई, किस तरह से हम इकट्ठे हुए, हम नहीं जानते।
जी। राइट। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और इसी तरह के काल के एक दूसरे झोंके से ये सब अलग-अलग हो जाएंगे, लेकिन हम उनको इतनी मजबूती से उन रिश्तों को पकड़ते हैं।
जी।
अगर हमें हमारे बच्चे को कोई तकलीफ होती है तो उससे ज़्यादा हमें होती है, बिना ये सोचे हुए कि ये एक आत्मा अपनी अलग जर्नी करने आई है, इसने अपने हिस्से के सुख दुख खुद भोग करने हैं।
हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
तो दत्तात्रेय जी ने कहा कि ये मैंने सीखा उन कबूतरों से कि अगर मनुष्य ज़्यादा आसक्ति में पड़ता है और बिना बुद्धि के केवल अटैचमेंट में पड़ता है तो वो बंधनों में उसी प्रकार बंध जाता है जैसे कि वो सभी का विनाश विनाश हो गया।
हम्म। कबूतर की तरह। ठीक। हम्म।
तो उन्होंने कहा इसलिए वो भी मेरे कबूतर भी मेरा गुरु था कि जिसने मुझे ये समझाया कि कितने ही स्वजन हों, जो अटैचमेंट है it's not good, it's good in in a certain way but to to a certain extent, वहीं तक कि जहां हम अपने स्वयं को ना भूलें।
ठीक। Right. To a certain extent. Right. जी।
ऐसा दत्तात्रेय जी ने राजा यदु को कहा।
राइट।
तो अब राजा यदु भी उनसे ये सब सीखने सुन रहे हैं और वो सीख रहे हैं।
हम्म। जी।
ऐसा नहीं कि उनका प्रश्न केवल जिज्ञासा थी।
राइट।
तो इस प्रकार के वार्तालाप से दोनों को बहुत लाभ हुआ, बेनिफिट हुआ।
बेनिफिट हो रहा है। जी। हम्म।
इसके बाद दत्तात्रेय जी ने कहा मेरा जो दूसरा और गुरु है वो है मधुमक्खी या हनी बी।
हम्म। अच्छा जी।
तो उन्होंने कहा अच्छा आरपी जी इसमें एक खास बात है इस बारे में कि जो हनी बी है वो सभी फूलों से जाके शहद इकट्ठा करती, लेकिन थोड़ा थोड़ा, एक फूल से थोड़ा सा लिया, फिर दूसरे से, फिर तीसरे से।
राइट। जी। हम्म।
दत्तात्रेय जी ने ये बात ज़्यादातर जो कही वो अपने वे अपनी तरफ लक्ष्य करके इसलिए कही कि वो एक अवधूत थे, फकीर थे, तो वो अपना भोजन भिक्षा के रूप में मांग के ले आते थे।
अच्छा जी।
तो वो कहते थे कि मैं ये नहीं चाहता कि जो सन्यासी हैं, क्योंकि हिंदुस्तान में भी हम देखते हैं भारत में कि बहुत लोग वहाँ साधु सन्यासी भी हैं, तो कहते हैं कि एक साधु सन्यासी का भी कर्तव्य है कि वो किसी गृहस्थ के ऊपर बोझ ना हो, तो सभी से थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से ले कि उसका अपना निर्वाह भी हो जाए और किसी के ऊपर बर्डन भी बन, बोझ भी नहीं बने।
जी। हम्म। जी। राइट। जी। बोझ भी ना बने, ठीक है। ठीक।
तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो कि मुझे ऐसा लगता है कि कहीं समय की धूल में ये चीज़ ख़त्म हो गई और एक बहुत ही विकृत सा धर्म भारत में हमने देखा कि आ, इस बात को लेके हो गया, लेकिन अगर हम दत्तात्रेय जी को, जो कि खुद भगवान के अवतार थे, इस बात को मान के चलें तो जो संत महात्मा सभी लोग हैं उनको भी थोड़ा-थोड़ा मधुकरी कहते हैं इसको, भिक्षा को, कि थोड़ी-थोड़ी मधुमक्खी के तरीके लें, किसी के ऊपर बोझ बने बिना।
हम्म। जी। हम्म। राइट। राइट।
जी, इसके बाद उन्होंने कहा, और मैंने सीखा शहद निकालने वाले से।
हम्म।
उससे मैंने ये सीखा कि मधुमक्खी कितनी ज़्यादा परिश्रम करके शहद इकट्ठा करती है, लेकिन वो खुद उसका उपभोग ही नहीं करती और उसको कोई और लेके चला जाता है।
जी। दे देते हैं। राइट।
तो उन्होंने कहा इसी तरह से जो बहुत लोभी लोग होते हैं वो धन इकट्ठा तो करते हैं, लेकिन ना तो वो धन का सदुपयोग करते अपने पे, समाज के लिए, दान के लिए, तो उनका जो धन होता है वो उनके काम भी नहीं आता और वो उसको कोई और ले जाता है।
हम्म। हम्म। राइट। राइट। और सदुपयोग की जो आपने बात की ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगेन धन कमाना अच्छी बात है, लेकिन कैसे उसको आप यूज़ कर रहे हैं, वो क्या सिर्फ आप अपने तक ही सीमित रह रहे हैं या समाज को भी कुछ वापस दे रहे हैं।
जी।
तो अगर ये अगेन सोच आ जाए आज के इस युग में, तो बहुत सारे अगेन जो इश्यूज चैलेंजेस आज दुनिया में हम देख रहे हैं उनको हम सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि माया तो चाहिए, माया गलत नहीं है, लेकिन माया का कैसे आप उपयोग करते हैं वो डिपेंड करता है।
जी। हम्म, हम्म। जी। नो। जी। जी।
और जानकारी लेते हैं जी इस ब्रेक के बाद कि और कौन से कौन से गुरुओं को उन्होंने धारा जो कि उनके जीवन में जो था वो परिवर्तन आया, और साथ में अब राजा यदु को भी जो बता रहे हैं उसके बारे में भी क्या कोई बातें होती हैं, राजा यदु का क्या प्रतिक्रम होता है, इस ब्रेक के बाद बात करते हैं।
जी।
ਰਾਜਾ ਯਦੂ ਅਤੇ ਦੱਤਾਤਰੇय ਰਿਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾਰਤਾਲਾਪ ਹੋਇਆ ਉਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰਜਨੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ 24 ਗੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧਾਰੇ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹ ਗੁਰੂ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਜੋ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਕਿ ਕੀ ਉਸ ਤੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਜਾ ਯਦੂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਰਾਜਾ ਯਦੂ ਤੇ ਵੀ ਇਸ ਦਾ ਅਸਰ ਪਿਆ, ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ Rajni Sharma ਜੀ ਨਾਲ। ਜੀ ਰਜਨੀ ਜੀ, और कौन से कौन से गुरु उन्होंने धारे जी?
हरप्रीत जी, फिर दत्तात्रेय जी ने कहा कि राजा यदु को कि जो पतंगा है वो भी मेरा गुरु है।
हम्म। हम्म।
अच्छा हरप्रीत जी, इसमें ये भी देखने की बात है कि जैसे हमने पांच तत्वों की बात कही, अब वो एक तरह से पांच इंद्रियों की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये इंद्रियां ही हमको जो हैं वो भटकाती हैं।
जी। हम्म। राइट।
तो हर चीज़ का एक तो व्यापक रूप है जिसको समष्टि कहना चाहिए, और फिर व्यष्टि जिसको कहते हैं कि वो यूनिवर्सल कॉस्मिक भी है और इंडिविजुअलिस्टिक भी है।
ठीक। राइट। हम्म। राइट। ठीक।
तो जो पतंगा है वो हम लोग देखते हैं कि किस तरह से मोहित हो जाता है दीपक की लौ के ऊपर और फिर वो अपने को नष्ट कर लेता है।
हम्म। राइट।
इसी तरह से जो मनुष्य के अ, मन के अंदर रूप के प्रति रूप के प्रति जो उसका मोह है और स्पेशली अगर इसको हम कहें तो रूपवती स्त्री के प्रति जो उसका मोह है, वो उसको बहुत बाँध लेता है, उसकी को वो आसक्ति उसकी हो जाती है और उसकी वजह से वो अपना बुद्धि और विवेक खो बैठता है।
हम्म राइट। जी। राइट। हम्म राइट।
और ऐसे हमने बहुत एग्जाम्पल्स देखे जी हैं, जहाँ आज भी हैं।
इतिहास में है जी, बिल्कुल। हम्म, हैं और आज भी हैं। <laughs> राइट।
और ये भी एक पतंगे की ये भी एक बात है कि उसमें वो जैसे खींचा चला जाता है बिना अपने विवेक बुद्धि को
जी। हम्म
समझे हुए।
राइट।
तो पतंगे को तो स्वभाव से एक बार फिर भी हम सोच सकते हैं, लेकिन अगर मनुष्य भी वैसी ही गलती करे कि इस तरह से देख के रूप को, सौंदर्य को और उसका आपा अपना खो बैठे, तो ये जो है उसके लिए काफ़ी उसको नीचे ले जाने वाली बात है।
राइट। हम्म हम्म राइट।
उसके जीवन में जो है अशांति और तनाव लेके आएगी ये चीज़, ऐसा कहा।
राइट। हम्म
क्योंकि Harpreet जी एक बात और है, वो रूपवती स्त्री से अगर उसका मान लीजिए विवाह हो गया, वो उसकी पत्नी बन गई, बात वहाँ खत्म हो गई, फिर उसके रूप पे वो मोहित नहीं होते हैं।
हम्म हम्म राइट। जी। राइट।
तो ये बात समझने की है कि रूप पे जो मोह है ये मनुष्य को नीचे ले जाने वाला है।
राइट। हम्म राइट।
इसी तरह से फिर उन्होंने कहा हाथी, हाथी है जो है वो काम से बहुत पीड़ित होता है।
हम्म राइट।
तो ये भी इंद्रियों की अब बात कर रहे हैं, तो जैसे उन्होंने रूप की बात कही तो काम जो है वो मनुष्य को बहुत प्रभावित करता है।
हम्म जी।
और हाथी के बारे में तो हमने सुना ही है कि कितना विशाल हाथी होता है और उसके सामने वो एक काठ की भी अगर हथनी को खड़ा कर देती हैं तो वो गिर जाता है और उसके बाद फिर वो उसको पकड़ा जाता है जी।
हम्म जी। हम्म राइट। ठीक। पकड़ा जाता है जी और वही बलवान हाथी जो है फिर एक चाबुक के ऊपर जो है नाचता है, सब कुछ करता है, ये नज़र आता है।
और बिल्कुल बिल्कुल।
सो बिल्कुल आपने सही कहा कि ये जो इंद्रियाँ हैं अगर इनको हम समझ जाएँ कंट्रोल करना, तो उसके साथ ये संकेत जो दे रहे हैं दत्तात्रेय जी के ये चीज़ें ये संकेत हैं और उनसे अगर जैसे आपने हमने बात की थी कि पृथ्वी की हमने बात की थी कि जो सहनशीलता है, जो जम है, और उसी तरीके से ये जो बारिश बाकी सब चीज़ें हैं और ख़ास तौर के ऊपर इंद्रियों की जब हम बात करते हैं तो अगर हमें ये हमारे को मैसेज मिल जाए तो हम अपने आप को वो विवेक बुद्धि से कंट्रोल कर सकते हैं।
हाँ जी। जी। हम्म। जी। जी, मनुष्य यही तो एक मनुष्य के पास जो चीज़ है वो बाकी सभी जो जानवर हैं उससे अलग है और इस यही उसकी श्रेष्ठता है।
राइट, अलग है, एब्सोल्युटली। ठीक।
कि उसके पास ये विवेक बुद्धि है।
राइट।
भगवान ने कहा, हमने जब गीता की कि मनुष्य चाहे वो ही अपना शत्रु है और वही अपना मित्र है, वो चाहे तो अपने को ऊपर उठा सकता है और चाहे तो नीचे।
बिल्कुल। हम्म हम्म
तो जिसने अपनी इंद्रियों के को संयम में रख लिया उसने तो अपने साथ मित्रता का व्यवहार किया, और जिसने इंद्रियों पे संयम नहीं किया उसने अपने साथ ही शत्रुता का व्यवहार कर लिया।
हम्म हम्म ठीक। जी। एब्सोल्युटली। राइट।
तो हाथी जो है उससे उन्होंने कहा कि मैंने ये शिक्षा ली कि जो काम है वो मनुष्य को काफ़ी नीचे ले जाता है, तो उसके ऊपर जो संयम है वो मैंने हाथी से सीखा।
हम्म हम्म राइट। जी। हम्म
फिर उन्होंने कहा कि हिरन, हिरन को भी मैंने गुरु माना।
हम्म
हिरन क्या है? ही एंटाइस्ड विद म्यूजिक।
हम्म
तो जब पकड़ने के लिए उसको, जिस तरह से हाथी को पकड़ने का तरीका है, इसी तरह से हिरन को भी है।
जी।
उसके सामने एक बहुत अच्छा संगीत बजाया जाता है और वो संगीत को सुन के उसकी तरफ आकर्षित होके और वो उसमें पकड़ा जाता है।
आकर्षित हो जाते हैं, पकड़ा जाता है। राइट।
तो ये जो इंद्रिय है शब्द की, तो इसमें दोनों बातें हैं।
हम्म
अब जो मृग का उस संगीत में जाना है वो इस तरह से है कि जैसे हमारी इंद्रियां भी जो हैं वो संगीत दो तरह से हो सकता है कि आजकल का जो ऐसा संगीत बाजारू जो कि हम जो कि शरीर में और कामुक और, और उत्तेजना पैदा करे।
जी। हम्म हम्म हम्म
एक संगीत मंदिरों गुरुद्वारों में भजन के तरीके भी है जो हमारे मन को शांत करता है।
राइट।
हम क्या सुने हम क्या नहीं सुने, ये विवेक शक्ति भी हमारे अंदर होनी चाहिए, क्योंकि हमें पता नहीं चलता जाने अनजाने ये चीज़ें जो हैं, अगर हम इसमें we are not selective in our our approach, तो ये चीज़ें हमको किस तरह से बांध के नीचे ले आएंगी।
हम्म ठीक। हम्म right. राइट।
और फिर हरप्रीत जी होता यह है कि है तो मनुष्य के पास केवल आयु ही, और आयु जब बीत जाती है तो बहुत पछतावा मन में रह जाता है कि जिस वक्त ये सब करना था वो हमने किया नहीं।
जी। हम्म हम्म जी।
तो दत्तात्रेय जी की ये बातें हमको बहुत एक तरह से प्रेरणा देती हैं कि हम कितना सावधान रहने की ज़रूरत है जीवन में कि ये
राइट। बिल्कुल जी, अगर वही है कि पछतावा अगर चिड़िया चुग गई खेत तो फिर बाद में तो कुछ नहीं है। यही अगर हम पहले समझ जाएँ तो उसके साथ अ, ये जो चीज़ें हैं बड़ी सिंपल लगती हैं क्योंकि आप जैसे म्यूज़िक की बात कर रहे हैं, आज जो हम देख रहे हैं हो क्या रहा है क्योंकि आज आकर्षित हमें कर रहा है ऐसा संगीत जो मन में और मन को और उत्तेजित करता है, या कि शांत नहीं करता।
जी। जी। जी।
सो इसकी वजह से हमारे पास चॉइस है।
जी। हाँ।
आम इंसान जो है अगर उसके पास चॉइस है, अवेलेबिलिटी है, आज कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी।
पहले जैसा समय है नहीं कि, कि अवेलेबिलिटी नहीं है।
जी।
आज तो just at the tip of your hand everything is available. So अगर अपने सोच को परिवर्तन करने उसके अंदर और यही म्यूज़िक जो आपको सूद करे, जो आपको और एक अच्छा आपके मन को शांति दे, तो अगर उसके प्रति आप आकर्षित होंगे तो definitely it will be good for you.
जी। जी, और इतना Harpreet जी, इतनी इंफॉर्मेशन, इतने रिसोर्सेज, मनुष्य जाति आज जितनी समृद्ध है इतनी पहले कभी भी नहीं रही।
बिल्कुल सही कहा, राइट।
जी, अब देखिए कहाँ पर वो ऋषि से एक राजा बैठ के सुन रहे हैं और कैसे हम लोगों के पास ये सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से अवेलेबल है कि हम अपने घर में बैठ के भी इन चीज़ों पे विचार कर सकते हैं, सोच सकते हैं, इसको समझ सकते हैं।
सुन रहे हैं, राइट, बिल्कुल, राइट, हम्म, राइट, या, हम्म,
उसके बाद दत्तात्रेय जी ने कहा मछली।
जी,
तो मछली उन्होंने कहा कि एक छोटा सा मांस का टुकड़ा होता है, तो अपनी जीवा के स्वाद के लिए उसके पकड़ने उसको जाती है और फिर फंस जाती है।
राइट, जी,
तो उन्होंने कहा जो जीवा है ये एक सबसे खतरनाक इंद्रिय है, क्योंकि अगर हम अपनी जीवा पे कंट्रोल करते हैं तो बाकी सारी इंद्रियां अपने आप कंट्रोल में आ जाती हैं।
हम्म, हम्म,
अगर हम अपना आहार सात्विक लेते हैं तो उससे अपने आप जीवन में जो इंद्रियां हैं वो नियमित होने लगती हैं।
राइट,
लेकिन अगर हमने अपनी रसना पे, जीवा पे अपनी कंट्रोल नहीं रखा तो वो जो है हमको किसी भी तरह का आहार लेती है, रजोगुणी तमोगुणी आहार हम लेते हैं, फिर वैसी ही वृत्ति होती चली जाती है और हमारा जो जीवन है वो हमें पता नहीं चलता कि वो सूक्ष्म हम कहाँ कहाँ से जो है वो what are the things we are influencing us.
जी, जी, Right,
लेकिन at the end of the day हम अपने को बहुत अशांत, अतृप्त और तनाव से भरा हुआ वो सब पाते हैं और हम पिन पॉइंट भी नहीं कर पाते what we are doing wrong.
बिल्कुल। बिल्कुल जी, और वृद्धि के साथ साथ जो सेहत के अभी आज हम देख रहे हैं कि ये ज़ुबान की वजह से जो आज हमारी सेहतें ख़राब हो रही हैं और साउथ एशियंस को जिसको मान होता था अपनी सेहत के ऊपर, आज अगर हम कनाडा की बात कर लें या वेस्टर्न मुल्कों में अंदर डायबिटीज़ हो गई या आपके हार्ट स्ट्रोक्स या कोलेस्ट्रॉल और ये इश्यूज़ यही हैं कि हमने सिर्फ स्वाद के लिए जो है वो कुछ देर के स्वाद के लिए हमने उस समय तो एंजॉय कर लिया, लेकिन वृद्धि में भी कमी आई और साथ में हमारी शारीरिक तल के ऊपर भी हम नुकसान ही हुआ हमें।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी, जी। Harpreet जी, उसके बाद दत्तात्रेय जी ने कहा कि मेरा एक गुरु अजगर भी है, पाइथन।
अच्छा।
अजगर।
हम्म।
अजगर क्या है कि वो अम, पड़ा रहता है और अपने भोजन के लिए भी बहुत ज़्यादा नहीं परिश्रम नहीं करता, बहुत दूर नहीं जाता है।
परिश्रम नहीं करता। हम्म। जी।
तो वो जो भी उसको प्रारब्ध से मिल जाता है वो ले लेता है।
ले लेता है। राइट।
तो इसमें दो बातें हैं जो हमें समझने की है या जिसमें जिसको कि हम गलत भी ले सकते हैं कि जो अजगर है, अगर तो हमने उसको ये सोचा कि वो भोजन के लिए भी परिश्रम नहीं करता है तो हम ये सोचें कि आलस्य, तो आलस्य इसका जो रीज़न है वो नहीं है।
हम्म। राइट। हम्म। राइट। ठीक नहीं है। ठीक।
कर्मों को करने में पूरी जो है हमारी तत्परता, लेकिन साथ ही कर्मों से उपरति भी, कंटेंटमेंट है कि जो थोड़ा मिल गया उसमें गुजारा हुआ।
हम्म। कंटेंटमेंट जो है। राइट। ठीक।
और उसकी वजह क्या थी, क्यों वो चाहते थे कि आप कंटेंटमेंट रखें, क्यों नहीं चाहते थे कि आप इतने ऐश्वर्य से, भोग से ये सब रहें।
हम्म। जी।
आफ्टर ऑल ये सब चीज़ें मनुष्य के यूज़ की बनी हैं।
राइट।
पर होता यह है कि इन भोगों को इकट्ठा करने में इतना श्रम जीवन में लग जाता है, इतना टाइम लग जाता है कि हम जो बेसिक बात है उसको तो भूल ही जाते हैं।
हम्म। हम्म। एब्सोल्युटली, जिस जो मकसद है हमारा यहाँ पे आने का वो कहीं और चले जाता है और सिर्फ इन्हीं चीज़ों में ही फंस के सारा जीवन जो है व्यतीत हो जाता है और उसके बाद फिर यही होता है पछतावा, लेकिन फिर कुछ उसका फ़ायदा नहीं होता।
जी। जी।
अगले हफ्ते इसी को कंटिन्यू करेंगे जी। और ये अजगर की जो आपने बात की, क्योंकि ये दो कॉन्सेप्ट को करता है, एक आलसपुना और एक जो है एक कंटेंटमेंट, थोड़ा सा और इसको विस्तार में अगले हफ्ते बात करेंगे।
जी। जी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for your time.
Thank you.
So ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਫੀਡਬੈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣਾ 6046037555 ਦੇ ਉੱਤੇ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ Rajni Sharma ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ 604594 0 9806 6045949806 ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਅਸੀਂ ਵਾਰਤਾਲਾਪ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਾਂ ਸੀਮਿਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਜੇਕਰ ਵਿਸਥਾਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੰਥਲੀ ਜਾਂ ਫੋਰਟਨਾਈਟਲੀ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਸੈਟਰਡੇ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੰਡੇ ਟੂ ਫਰਾਈਡੇ ਸਵੇਰੇ 7 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 8 ਵਜੇ ਤੱਕ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੰਡੇ ਟੂ ਥਰਸਡੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 10 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 11 ਵਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੋ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹਨ youtube.com/harpreetsingshow ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਵੈਬਸਾਈਟ harpreetsingshow.com ਦੇ ਉੱਤੇ। ਧੰਨਵਾਦੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਪਾਂਸਰ ਅਤੇ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਰਸ ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ। ਆਪ ਸਭ ਤੋਂ ਵੀ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਚਲਾਉਣ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਦਦ ਕਰੋਗੇ ਥਰੂ ਸਪਾਂਸਰਸ਼ਿਪ, ਥਰੂ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਸੋਚ ਜੋ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਗੇਨ ਸਾਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਉੱਤਰੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਇਕੱਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸਪਿਰਚੁਅਲਿਟੀ ਬਾਰੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਅਸੀਂ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਸਪਿਰਚੁਅਲਿਟੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਈਡਲਾਈਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਸਾਡਾ ਇਹ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਆਧਾਰ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟਰੋਂਗ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਫੀਲਡਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਲੈਣਾ ਆਗਿਆ, ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ, ਤਦ ਤੱਕ ਗੁੱਡ ਬਾਏ।